ये अल्मोड़ा है साहब, जहाँ पर हमने साहित्यिक बात की, जहाँ पर हमने बाल मिठाई की बात की, और वहीं की जो सबसे प्रसिद्ध है वो है राजनीति। तो ये जो राजनीति का पहला पहलू है वो घूमता है कर्नाटक खोला की तरफ, कर्नाटक खोला के एक नेता की तरफ जो कि काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हैं अपने काम के लिए, साहित्य के लिए भी हम कह सकते हैं और राजनीति के लिए भी कह सकते हैं। तो all of us very very warm welcome Bittu Karnatak ji हमारे साथ जुड़ने के लिए।
धन्यवाद आपका।
तो राजनीति में सीधे बात करूंगा तो आजकल अल्मोड़ा में थोड़ा सा उठापटक चल रही है राजनीति में। आपका भी एक बयान हमें देखने को मिलता है कि हमें कोई भी सूचना जो है वो नहीं मिल पा रही है कांग्रेस के अध्यक्ष के द्वारा या कांग्रेस कार्यकर्ताओं द्वारा। दो गुट बटे हुए हैं, क्यों बट रहे हैं ये दो गुट?
नहीं देखिए, राजनीति में आ, हम कांग्रेस पार्टी के लोग लोकतांत्रिक लोग हैं और हमारे यहाँ अपनी बात को कहने का बहुत खुला अधिकार है। आ, मैंने अपने जिलाध्यक्ष जी के बारे में पहले भी कहा था कि दावेदार पार्टी में कई होते हैं, हम भी एक दावेदार हैं और भी लोग होंगे हमारे साथी, और पार्टी को मिलकर चुनाव लड़ना होता है। अब जिलाध्यक्ष जी का काम है कि वो कैसे सबको साथ बैठाएं, लेकिन कार्यक्रमों की सूचना मुझे नहीं मिल पाती है। मैंने उस बात को अपने हाईकमान से कहा था, पहले भी कहा था, कोई उन्होंने, क्योंकि प्रभारी जी ने मेरे सामने फ़ोन किया था और उसके बाद भी कोई सूचना मुझे नहीं मिल पाई। अभी जब ऑब्जर्वर आए थे तो मुझे अपने पत्रकार बंधुओं के माध्यम से पता चला, क्योंकि मेरी अल्मोड़ा इंटर कॉलेज में एक कार्यक्रम चल रहा था और उस दिन शायद हमारे कांग्रेस का भी कोई कार्यक्रम था। मुझे जब पत्रकार बंधुओं को मैंने प्रेस नोट भेजा तो उनका फ़ोन आया कि आप तो कार्यक्रम में उपस्थित नहीं थे। तो मैंने अनभिज्ञता जाहिर की और तुरंत मुझे जब पता चला तो मैंने अपने प्रदेश के अध्यक्ष जी को, अपने सभी वरिष्ठ नेताओं को, प्रभारी जी को, हरीश रावत जी से फ़ोन में भी वार्ता की। मैंने कहा कि हम सबको मिलकर चुनाव लड़ना है और चुनाव में हर व्यक्ति की सहभागिता होती है।
ये दो गुट क्या 2022 में थोड़ा सा प्रॉब्लम खड़ी कर सकते हैं कांग्रेस के लिए?
देखिए, कोई गुटबाजी नहीं है, पार्टी मिलकर चुनाव लड़ेगी, लेकिन ये काम संगठन का है। संगठन को सबको साथ लेके चलना होता है। मैं बहुत लंबे समय से पार्टी का अल्मोड़े का अध्यक्ष रहा हूं, बहुत लंबे समय तक मेरा अनुभव है और हम सबको साथ लेकर चलते थे और मेरे ही अध्यक्ष के कार्यकाल में हमने चुनाव में विजय प्राप्त की है, दोनों विधानसभा चुनाव में भी, लोकसभा चुनाव में भी, नगर पालिका चुनाव में भी, और हमने सबको साथ लेने का प्रयास किया था।
इस बार 2022 के चुनाव में विधायक के रूप में आप अपनी दावेदारी रखते हैं कांग्रेस से?
जी बिल्कुल, आज से नहीं, हम तो 2002 में भी दावेदार थे और 2022 में भी दावेदार हैं। लेकिन पार्टी ने यह कहा था, एक, एक पार्टी गाइडलाइन तय करती है जिसमें व्यक्ति के काम को देखा जाता है। मैं 2019 से 2017 में हम चुनाव हारे, मुझे कई महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां पार्टी ने दी हैं और हम आज जहां पर हैं, जिस स्थान पर हैं, वो अपनी पार्टी के कारण है। मेरा मानना है मुझे पार्टी ने संगठन में भी बहुत महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां दी, सरकार में भी मेरी सहभागिता रही। मुझे पहले राज्य मंत्री का दर्जा दिया टैक्सेशन के साथ, उसके जब सरकार बनी तब, उसके बाद फिर मुझे एनआरएचएम जैसा बहुत महत्वपूर्ण विभाग दिया स्वास्थ्य का कैबिनेट स्तर के साथ, और मैंने जितनी मेरी क्षमता थी उससे बढ़कर काम किया। दुर्भाग्यवश हम चुनाव हार गए और हमें फिर से जनता के बीच में जाना था, और हमने लगातार पूरे प्रदेश में घूमकर माननीय हरीश रावत जी के साथ जगह जगह, और प्रदेश ही नहीं, हमने अपने अप्रवासी उत्तराखंडियों के साथ अनेक अनेक कार्यक्रम किए, जगह जगह जाकर, चाहे वो चंडीगढ़ हो, चाहे दिल्ली हो, चाहे बॉम्बे हो, अलग अलग स्थानों पर हमने प्रवासियों उत्तराखंडियों को एकत्रित करने का भी काम किया। और आज भी आप अगर किसी भी पत्रकार बंधु से पूछ लीजिए, किसी गांव देहात, किसी कस्बे, किसी शहर के कोने में खड़े होकर पूछ लीजिए कि 2019 से अनवरत रूप से कौन काम कर रहा है। मैं नशे से दूर करने के लिए युवाओं को लगातार खेलों से जोड़ रहा हूँ, मैं युवाओं को संस्कृति से जोड़ रहा हूँ, मैं युवाओं को एक नई दिशा, छोड़ दो कहना बड़ा आसान है, लेकिन कैसे छोड़ो कहना, उसका उपाय भी देना। मैं आपसे कहूँगा ये गलत चीज़ है चाय पीना, तो मैं उसको आपका उपाय बताऊंगा। मैं लोगों से कह रहा हूँ नशा छोड़ो, खेलों से जुड़ो। मैंने गांव-गांव के तोक, छह घरों के मैंने एक तोक बना दिए, छह घरों में मैं कह रहा हूँ वॉलीबॉल खेलो, छह लड़कियों से कह रहा हूँ बैडमिंटन का किट लो खेलो। मैं लड़कों को गांव-गांव में जाकर तीन तीन चार चार हर गांव में किट बांट रहा हूँ। मैंने प्रयास किया। कोविड काल के दौरान सब जब घरों में थे, सब छुपे हुए थे, हम केवल बाहर थे। आप देख सकते हैं हमने हजारों हजार परिवारों को बाहर से अंदर यहाँ अपने घर लाने का भी काम किया, उन्हें खाद्यान्न देने का भी काम किया। हमने लाखों मास्क बांटने का काम किया, हमने गांवों को सैनिटाइज करने का काम किया। जब अल्मोड़ा में अस्पतालों में लोगों ने आपके थर्मल स्कैनिंग मशीन नहीं देखी होगी, हमने थर्मल स्कैनिंग मशीन गांव में गांव में पहुंचाकर लोगों की थर्मल स्कैनिंग करी। ये सब करने के बाद भी अगर आप ये मुझसे पूछें कि क्या आप दावेदार हैं, ये अपने आप में बड़ा हास्यप्रद सवाल है। निश्चित तौर पर मैं कांग्रेस पार्टी का एक मजबूत दावेदार हूं।
अच्छा, अगर कांग्रेस पार्टी आपको टिकट नहीं देती तो आजकल दल बदल का बहुत चल रहा है कि दल परिवर्तित हो जा रहे हैं, या दल परिवर्तन की संभावना है या निर्दलीय होने की संभावना है अगर कांग्रेस टिकट नहीं देते? सवाल सिर्फ इतना।
देखिए, मेरे डिक्शनरी में नहीं शब्द है ही नहीं।
अच्छा,
नहीं क्या होता है, क्यों होता है, कैसे होगा नहीं, कौन नहीं करेगा? काम करने वाले व्यक्ति को नकारा जाएगा तो उसका दुष्परिणाम सामने आता है। मैं इतना जानता हूं, जिस प्रकार से मैं काम कर रहा हूं, यह जनता बताएगी, ये जनता का काम है बोलना। मेरा काम केवल सही दिशा में काम करना है। और मैं बहुत ईमानदारी के साथ, निष्ठापूर्वक कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में, कोई पदाधिकारी के रूप में काम नहीं करता। मैं नेता नहीं बनता, मैं बेटा बनता हूं। मैं बेटा हूं यहां की जनता का। मैं युवाओं का मार्गदर्शक, उनका बड़ा भाई और बुजुर्गों का बेटा। मैंने लगातार हजारों हजार महिलाओं को, युवाओं को, पुरुषों को कांग्रेस पार्टी में प्राथमिक सदस्यता दिलाने का काम किया, जो मेरे साथ आज जुड़े हैं, हजारों हजार लोग।
उसकी पूरी दस्तावेज, और मैं जो कार्यक्रम करता हूं वो कैमरे के सामने करता हूं, कैमरे के पीछे नहीं करता।
निर्दलीय आएंगे?
देखिए, मुझे ऐसी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, मुझे लगता है पार्टी निश्चित तौर पे मेरे कामों को देखते हुए, मैं व्यक्तिगत अपनी बात कर रहा हूं, मैं अपने कामों के आधार पर पार्टी से टिकट मांग रहा हूं। अगर मेरे काम, मेरी योग्यता पार्टी को लगता है कि ये इस लायक है तो निश्चित तौर पर पार्टी टिकट देगी। और अगर पार्टी जीतना चाहती है तो अच्छे लोगों को पार्टी को टिकट देना ही होगा, जिताऊ कैंडिडेटों को टिकट देना ही होगा।
रघुनाथ सिंह चौहान भाजपा के विधायक, काम हो रहा है शहर में?
देखिए, तो अल्मोड़ा का ऐतिहासिक शहर है, यहाँ की अपनी सभ्यता है, यहाँ की संस्कृति है। हमारा मेडिकल कॉलेज देख लीजिए, 2002 में आदरणीय हरीश रावत जी हमारे प्रदेश अध्यक्ष थे, राज्यसभा सांसद थे, पंडित नारायण तिवारी जी मुख्यमंत्री थे। हमने तब इसकी घोषणा कराई थी, तब से लेकर आज तक मेडिकल कॉलेज एक हवाई सपना बन गया है। भाजपा साढ़े चार साल का कार्यकाल हो गया है। आईएसबीटी आज भी उसी स्थान पे है, पेयजल की वही स्थिति है, शिक्षा की स्थिति खत्म हो चुकी है, जो अल्मोड़ा शिक्षा का हब होता था। आज हम अपनी संस्कृति को भी खत्म होते हुए देख रहे हैं। अगर हमारे जैसे कुछ लोग ना हो, कुछ हमारे जहां अभी आप पहले भी गए होंगे हुक्का क्लब के कई वरिष्ठ लोग, अल्मोड़ा की सभ्यता संस्कृति आज खतरे पे है, पाश्चात्य संस्कृति हावी हो गई है। और सबसे बड़ी बात है, आज का युवा, अल्मोड़े का युवा नशे के लत पर डूबता जा रहा है। सरकार सोई हुई है। मैंने मुख्यमंत्री जी को हजारों हजार पत्र भेज दिए। अब कितने मुख्यमंत्री बन गए मुझे भी अब अंगुली में गिनना पड़ता है, ग्यारह बारह तेरह कितने हो गए हैं। लेकिन ये जितने मुख्यमंत्री इनके साढ़े चार साल के कार्यकाल में तीन चार पांच बन गए होंगे, तो ये सबों को मैंने पत्र भेज दिया, विधायकों को कह दिया, सांसदों से कह दिया, ये सब कुंभकर्णी नींद में सोए हुए हैं। इनका काम केवल अपनी रोटियां सेकना है। ये आज अब सब लोग जाति, धर्म, संप्रदाय, ईश्वर, अल्लाह, कब्रिस्तान, शमशान, इस बात को करेंगे, फिर वोट मांगने चले जाएंगे। मैं कह रहा हूं, आपने युवाओं के लिए क्या किया, एक प्रश्न इनसे पूछ लीजिए।
ये साढ़े चार साल जो अभी हुए हमारी जो है उत्तराखंड में सरकार को, तो इसमें मुख्यमंत्री तीन चेंज हुए, उनके अंदर बहुत सारे विधायक रहे, कैबिनेट मंत्री भी रहे। अभी देखा गया कि कुछ लोगों ने दामन छोड़ के इस दामन को अपनाया है, उनका भी भव्य स्वागत किया गया कांग्रेस द्वारा। ये थोड़ा समझ नहीं आया आपको, आपको क्या लगता है इसमें?
देखिए, यशपाल जी आए हैं, अब वो पहले से ही कांग्रेस विचारधारा के व्यक्ति रहे और वो जिस जिन परिस्थितियों में गए वो भी अपने आप में एक बड़ा हमें आश्चर्य हुआ कि यशपाल जी जैसा व्यक्ति ने कांग्रेस पार्टी छोड़ दी थी और अभी आए हैं निश्चित तौर पे। और वो जब भाजपा में भी थे, मेरी कई बार उनसे बात होती थी, उनका मन भाजपा में नहीं था। अब क्यों उन्होंने पार्टी छोड़ी उस समय, किन परिस्थितियों का कारण रहा ये मैं नहीं जानता, क्योंकि हमारे वरिष्ठ नेता हैं। लेकिन यशपाल जी जैसे जो लोग थे, कुछ लोगों ने तो दल बदल उस समय किया जिस समय हमारी सरकार को तोड़ा गया था, लेकिन यशपाल जी अलग परिस्थितियों में गए थे। और यशपाल जी एक वरिष्ठ नेता के रूप में, क्योंकि जब वो ग्राम प्रधान से राजनीति कर रहे थे मैं तब से उन्हें जानता हूँ और तब से लेकर उनकी राजनीति को मैंने देखा है। उनका मन, उनका मस्तिष्क पूर्ण रूप से कांग्रेसी था और जब वो भाजपा में भी चले गए थे तब भी वो कांग्रेस के उन परंपराओं को भूले नहीं थे, लेकिन दुर्भाग्यवश उन्हें पार्टी छोड़नी पड़ी। लेकिन अब वो वापस आ गए हैं, अपने घर वापसी की है और उनका स्वागत है।
मेरा आखिरी सवाल, 22 में कांग्रेस क्या सरकार बना रही है, कितने सीटों के साथ बना रही है और कौन आपकी तरफ से आपको लगता है कि मुख्यमंत्री का दावेदार होना चाहिए?
देखिए, वैसे तो ये प्रश्न आ, मेरे स्तर का नहीं है, लेकिन इस राज्य में जितना मैंने देखा है, इस राज्य को जिस व्यक्ति ने समझा है, इस राज्य की जो वस्तु स्थिति को डांडे ढांडे नाट, हमारे रास्ते, हमारी सब्जियां, हमारे फल, हमारी दालें, हमारे चीज़ें जो हैं, चाहे वो झुंगरा हो, मडुआ हो, मादिरा हो, आपके भट्ट हो, गहत हो, गेठी हो, माल्टा हो, गलगल हो, ये सबको जिंदा रखने वाला केवल एक व्यक्ति इस उत्तराखंड में रहा है, हरीश रावत। और हरीश रावत इस पूरे उत्तराखंड के, चाहे हरिद्वार हो, चाहे उधम सिंह नगर हो, चाहे कुमाऊं का क्षेत्र हो, चाहे गढ़वाल का क्षेत्र हो, चाहे जौनसार भाबर का क्षेत्र हो, उन सभी क्षेत्रों की पूरी स्थिति को हर, मुझे याद है हरीश रावत जी लगभग सांसद हुआ करते थे शुक्रवार की शाम को लोकसभा सत्र खत्म होने के बाद वो रात को दिल्ली से निकलते थे और शनिवार की सुबह लगभग 11 बजे वो मुंशियारी के उस लास्ट काला मुनि के पहाड़ को क्रॉस करके मुंशियारी की घाटी में पहुंच जाया करते थे। उन्होंने यहाँ के डांडे डांडे, यहाँ के रास्ते सब छाने हुए, यहाँ की उस परिस्थिति को बहुत बेहतर तरीके से समझा है। और आज इस उत्तराखंड को बचाने के लिए, उत्तराखंड बहुत बुरी स्थिति में है। हमने, मैं राज्य आंदोलनकारी रहा हूं, हमने ये राज्य पहाड़ी राज्य की मांग की थी। उत्तर प्रदेश में कौन सा हम अफगानिस्तान पाकिस्तान में थे, हमारे विकास नहीं हो पा रहा था, हमारे युवाओं को सही दिशा नहीं मिल पा रही थी, हमारी शिक्षा व्यवस्था चरमरा गई थी, हमारी स्वास्थ्य व्यवस्था चरमरा गई थी। पानी, बिजली, सड़क, शिक्षा, ये जो मूलभूत होते हैं, स्वास्थ्य, ये पांच चीजें, पांचों चीजें चरमरा गई थी। लेकिन दुर्भाग्य की बात है, इस 21 साल के उत्तराखंड ने ये सब और बुरी स्थिति में देखा है। वो दर्द मेरे आज मन में बहुत बड़ा दर्द है और इसको ठीक करने के लिए, क्योंकि हरीश रावत जी को जो कार्यकाल मिला वो हर चीज को व्यवस्थित कर रहे थे। मेरा गांव मेरी सड़क, मेरा वृक्ष मेरा धन, हम धीरे धीरे चीजों को कर रहे थे। हम हमारे जो पुराने मकान थे उन्हें उसी तरीके में जिंदा रखकर हम उन मकानों को होम स्टे की योजना के तहत जिंदा करने का काम कर रहे थे। हम अपने पहाड़ी रास्तों को ठीक करके उसी स्थिति पे उसको ट्रैकिंग का काम करवा रहे थे। हम यहाँ योगा का हब बना रहे थे। लेकिन हमने अल्मोड़ा में एक ऐसा जेएनयू की तर्ज में एक यूनिवर्सिटी खोली थी, आवासीय विश्वविद्यालय, जिसका यहाँ के युवाओं को बहुत फ़ायदा मिलता। लेकिन धन्य हो आपकी ट्रिपल इंजन की सरकार, में तो ट्रिपल इंजन कहता हूँ, दिल्ली लोकसभा में, उत्तर प्रदेश के रास्ते आते हैं और उत्तराखंड में, ये ट्रिपल इंजन की सरकार ने सब बंद कर दिया। इन्होंने कहा था, रामदेव बाबा जी आंख दबाते हुए कहते थे, बच्चों तीस रुपए का तेल चाहिए या साठ रुपए का? तेल सौ से ऊपर हो गया। जो हम कड़वा तेल खाते हैं, हमारे पहाड़ में कड़वा तेल कहते हैं, जिसे शायद आ, सरसों का तेल कहा जाता है आम भाषा में, हम कड़वा तेल कहते हैं। पहाड़ी लोग हैं, क्योंकि पहाड़ी भाषा हम लोगों के, हम तो भटका जौला डुबका ठटवाणी भटवाणी खाने वाले लोग हैं। और वो कड़वा तेल भी हमारा दो सौ पैंसठ रुपये का एक लीटर आ रहा है। ये धन्य है ये ट्रिपल इंजन की सरकार, जिन्होंने आज गरीब को ख़त्म कर दिया, गरीबी ख़त्म नहीं की। रोजगार जो था वो ख़त्म कर दिया। इस कोविड काल में मैंने देखा, मैंने हजारों लोगों को घर लाने का काम किया है और उस समय मैंने देखा है लोग कंधे में अपने बच्चों को लेकर किस तरीके से पैदल निकले हैं, वो सब मंजर आज भी लोगों को याद है। आपने मुझसे प्रश्न किया था क्या कांग्रेस की सरकार बनेगी, निश्चित तौर पर 2022 में पूर्ण बहुमत के साथ जितने इनके विधायक हैं, जितने मुख्यमंत्री हैं, सब चुनाव हारेंगे। जनता को गुमराह करने का काम किया है, कांग्रेस पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाएगी, बहुत बड़ा बहुमत मिलेगा। और मुख्यमंत्री के रूप में यहां पहाड़ का व्यक्ति, पहाड़ी पर्वत पुत्र हरीश रावत अगर मुख्यमंत्री बनकर अपनी पांच साल की सेवाएं देते हैं, मैं युवाओं को आश्वस्त करता हूं ये उत्तराखंड नई दिशा में जाएगा। और अगर फिर ऐसे लोगों के हाथों में चले गया जिन्होंने हजारों हजार तरीके से लोगों को बेवकूफ़ बनाने का काम किया, नारे जबरदस्त। एक चीज में मैं मानता हूं भाजपा को, साहब मैं उनका कायल हूं एक चीज में, और मैं अपने लोगों से कहता हूं सीखो उनसे। वो ऐसा नृत्य करते हैं, चार सौ रुपए का सिलेंडर में उन्होंने जंतर मंतर से लेके रामलीला मैदान तक बड़े बड़े नेताओं ने क्या नृत्य किया साहब। उसमें भरतनाट्यम भी था, कथक भी था, बड़े बड़े नेता इनके, सुषमा जी भी थी उस समय, जीवित थी, तो हमारी बहुत बड़ी नेता थी, मैं बड़ा सम्मान करता था, बड़ा अच्छी वक्ता थी। सुषमा जी से लेकर हेमा जी तक सब पहुंच गए, जबरदस्त नृत्य किया। सिलेंडर चार सौ था, आज एक हजार हो गया है, वो नृत्य भूल गए सब। तेल मुझे लगता है जिस समय मनमोहन सिंह जी ने सत्ता छोड़ी थी साठ रुपए के आसपास था, आज सौ पार हो गया। तो लेकिन नारे ऐसे हैं साहब, मान गए, आपको खातों में चाहिए नहीं चाहिए, बढ़िया दाढ़ी अच्छे कपड़े, आप भी दाढ़ी वाले बाबा जी हमारे, और बढ़िया नारे, इसके अलावा कुछ नहीं, रोजगार कहीं नहीं। दो करोड़ लोगों को नौकरी की बात की थी, खाते में पंद्रह लाख की बात की थी, कुछ नहीं होगा। अब लोग समझ गए हैं और इस राज्य की जनता ने मन बना लिया है, कांग्रेस को वापस सत्ता में लाना है और विकास जिस तरीके से होना चाहिए उस तरीके से विकास होगा। हम पर्वतीय राज्य के पर्वतीय जनपदों को जिस प्रकार से विकास देना है, जिस प्रकार से अल्मोड़ा को शिक्षा के हब के रूप में विकसित करना है, जिस प्रकार से यहाँ पर्यटन बढ़ाना है, किस प्रकार से हमारे धार्मिक पर्यटन को बढ़ाना है। हमारे चारों कोनों में चार मंदिर हैं, शाही देवी, बानरी देवी, डोली डाना और कसार देवी। इनको कैसे हमें धार्मिक पर्यटन से जोड़ना है, ये काम हमारा है। और निश्चित तौर पर अगले पाँच साल हम ऐसा काम करके दिखाएंगे, अल्मोड़े के दोनों ओर झील होंगी, हम पर्यटन भी बढ़ाएंगे, हम यहाँ का धार्मिक पर्यटन को और उत्कृष्ट भी बनाएंगे, अल्मोड़ा को एक नए मॉडल के रूप में अपने लोगों के सामने लाएंगे। युवा उत्तराखंड, युवा अल्मोड़ा।
क्या मैं अल्मोड़ा विधानसभा के 2022 के विधायक साहब के साथ अभी बैठा हूँ?
देखिए, ये प्रश्न जनता से पूछा जाना चाहिए। मेरा काम कर्म करना है। मैं तो वो गीता के हमेशा उस मंत्र को मान अपने मन में आत्मसात करता हूँ, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे अर्जुन तू कर्म कर। मुझसे मेरे नेताओं ने कहा है, हे कार्यकर्ता तू अपना कर्म कर, फल की इच्छा मत कर। मैं कर्म कर रहा हूं, मेरा काम कर्म करना है, फल देने का काम जनता का है। जनता के बीच में जिस प्रकार से मैंने काम किया है, बाकी जवाब जनता देगी।
बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। धन्यवाद जी। तो आपने देखा, एक सुलभ वार्ता रही, कट टू कट बातें रही। मुझे नहीं लगता कि इस इंटरव्यू में से कुछ भी काटने की ज़रूरत है। मैं कोशिश भी करूंगा कि इस इंटरव्यू को ऐसे ही दिखाया जाए जैसे हमने अभी बातें की हैं। बहुत बहुत शुक्रिया bittu karnatak जी का, बहुत बहुत शुक्रिया हमारी जनता का, इतनी देर तक आप हमारे साथ बने रहे। आगे भी हम आपको मिलाते रहेंगे ऐसे ही कुछ राजनीतिक पहलुओं से। आप हमारे साथ जुड़े रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।